एक बार का जिक्र है कि रवि और मनीष, दो पुराने दोस्त, शहर के पास एक छोटे से गांव में सफ़र के लिए चले गए। गांव में उन्होंने सुना था कि वहां एक पुरानी हवेली है जो बहुत ही भयानक और शापित है। लोग कहते थे कि रात के वक्त हमारी हवेली में अजीब व गरीब आवाज़ें आती हैं और जो भी वहां गया वो वापस नहीं आया। रवि और मनीष को ये सुनकर कुछ डर लगा, लेकिन उन्होंने फैसला किया कि वे अंदर जाएंगे। रात को दोनों ने अपने हाथ में मशाल ली और वो पुरानी हवेली की तरफ चल दिए। हवेली के अंदर बहुत अंधेरा था। जब वो हवेली के बड़े हॉल में पहुंचे तो उन्हें देखा कि वहां एक पुरानी कुर्सी थी जो धीरे धीरे हिल रही थी, जैसे कोई उस पर बैठा हो। अचानक ही उन्होंने एक औरत की चीख सुनी। चीख इतनी तेज थी कि उनका दिल तेज धड़कने लगा। रवि ने मनीष से कहा कि वहां से भाग जाते हैं, लेकिन मनीष ने कहा, अब आगे चलकर देखते हैं, पता नहीं क्या है। जैसा ही वो एक और कमरे में गए तो दोनों ने डर के मारे अपना हौसला खोना शुरू कर दिया और तेजी से वहां से भागने लगे। लेकिन जैसा ही उन्होंने दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलने की कोशिश की, दरवाज़ा अपना आप बंद हो गया। सफ़ेद साए की चीखें उनके कानों में गूंजने लगीं और उनके आसपास एक घना अंधेरा छा गया। उन्होंने बहुत ज़ोर से चिल्लाकर दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, लेकिन वो जैसे किसी अजीब शक्ति से बंद हो चुका था। रात भर उनकी चीखें और वहां की खामोशी गांव तक पहुंची, लेकिन किसी ने भी उन्हें वहां से निकलते हुए नहीं देखा। अगले दिन गांव के लोगों ने वहां जाने का सोचा, लेकिन उन्हें हवेली में उन दोनों की कोई निशानी नहीं मिली। बस कुछ पुराने निशान और वही सन्नाटा उन्हें उस भयानक हवेली में मिला। कहते हैं कि आज भी रात को उस हवेली से लोग चिल्लाते हैं और आवाज़ों को सुनते हैं। गांव वाले कहते हैं कि रवि और मनीष अब हमारी हवेली में हमेशा के लिए शामिल हो गए हैं और वहां कोई भी दोबारा जाने की हिम्मत नहीं करता।